दोस्तों, हमारे एक subscriber है Ahmad hassan, उन्होंने overlapping ड्रेस की कटिंग और stitching बताए, कमेंट किया था, तो ये video में लेके आ चुका हूँ। तो दोस्तों, अगर वीडियो पे नए हो तो सब्सक्राइब करें, video अच्छी लगती है तो लाइक करें और शेयर करें। सबसे पहले हम इनर साइड लेंगे, ऊपर शोल्डर की लाइन ड्रॉ करेंगे और लेंथ ले लेंगे, उसको मार्क कर लेंगे लेंथ को। फिर शोल्डर से आधे मेज़रमेंट पे हम चेस्ट की लाइन लेंगे, फिर कमर की लाइन लेंगे जितने पे कमर है, और बाद में फिर हिप की लाइन ले लेंगे। इस तरह से सारी लाइन को ड्रॉ करेंगे। हिप की लाइन नॉर्मल तौर पे इक्कीस पे आती है, ट्वेंटी वन पे, और अगर हेवी माप है तो आप ट्वेंटी टू पे भी रख सकते हो। यहाँ पे शोल्डर का मेज़र करेंगे, आधा माप लेंगे शोल्डर का, फिर अपर चेस्ट का चौथा हिस्सा लेंगे और उसमें आधा इंच लूजिंग देंगे। इस तरह से चौथा हिस्सा लेना है, आधा इंच लूजिंग देना है। चेस्ट डेढ़ से दो इंच नीचे से मेज़र करेंगे, इस तरह से चौथा हिस्सा लेंगे और आधा इंच लूजिंग देंगे। कमर का चौथा हिस्सा लेंगे और उसमें एक इंच टक्स के लिए देंगे, सिर्फ बैक साइड पे टक्स रहेगा। नौ इंच का टक्स यहाँ पे लिया है, तो इस तरह से टक्स की मार्किंग कर ले। अब हिप का भी हम चौथा हिस्सा लेंगे और उसमें भी आधा इंच लूजिंग ऐड करेंगे और यही सेम मेज़रमेंट नीचे ले लेंगे और सारे मार्क को हम मिला लेंगे इस तरह से। ये ड्रॉ हो जाने के बाद हल्की सी क्रॉस लाइन ड्रॉ करेंगे और आर्महोल का शेप देंगे और इस तरह से आर्महोल को मेज़र करेंगे। इस तरह से सत्रह का आर्महोल है, साढ़े आठ पे यहाँ पे मार्क किया है, सवा तीन पे नेक रखेंगे और फिर इस तरह से शोल्डर का शेप दे देंगे। ये हमारा मार्किंग हो चुका है। अब हम इसको कटिंग कर लेंगे अस्तर को। फ्रंट और बैक दोनों एक साथ कटिंग करेंगे। इसमें चेन नहीं रखी है मैंने, सिर्फ टक्स रखे हैं। तो इस तरह से हम इसको कटिंग कर लेंगे। दोस्तों, अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हो। अगर और कोई चीज़ सीखना चाहते हो तो वो भी आप कमेंट कर सकते हो। तो इस तरह से हम इनर पार्ट कटिंग करेंगे और जहाँ से चाक लेना है वहाँ कट लगाएंगे, ऊपर नेक पे कट लगा लेंगे। अब ये दो पार्ट कटिंग हो जाने के बाद फ्रंट साइड पे हम आर्महोल कटिंग करेंगे। जितना भी अपना आर्महोल है उसको मेज़र करके कट कर लेंगे।
आर्महोल कटिंग हो जाने के बाद हम ये मार्किंग को उठा लेंगे कार्बन पेपर की मदद से। इस तरह से टक्स का मार्किंग उठा लेंगे और साइड का मार्किंग भी उठा लेंगे ताकि सिलाई करते वक्त हमको आसानी रहे, इसलिए हम मार्किंग इस तरह से उठा लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट और बैक इनर साइड का कटिंग हो चुका है इस तरह से। अब हम मेन फैब्रिक लेंगे, बॉर्डर को सेट करेंगे हम नीचे बॉटम में। पहले हम बैक पार्ट कटिंग करेंगे, ये फोल्ड करेंगे, सिर्फ बॉर्डर ही शो करेंगे और एज it is जैसा हमने इनर कटिंग किया उस तरह से कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ चाक के लिए हमें कट लगा लेना है ताकि अस्तर जोड़ते वक्त हमारा अस्तर और फैब्रिक ऊपर नीचे ना हो। अढ़ाई से तीन इंच का नॉर्मल नेक कटिंग कर सकते हो आप बैक में। अब हम फ्रंट साइड लेंगे अस्तर की, इस पे नेक इस तरह से वी शेप में ड्रॉ करेंगे और कटिंग कर लेंगे। अभी अस्तर कटिंग हो जाने के बाद इस तरह से इसको मार्किंग करना है। यहाँ से चार इंच का मार्किंग करना है हमें। आप अपने अकॉर्डिंग overlap ले सकते हो, चार साढ़े चार इंच नॉर्मल है। तो ये पूरी इस तरह से लाइन ड्रॉ करनी और यहाँ से शेप दे देना इस तरह से। तो अस्तर पे ये मार्किंग करने के बाद हम लेफ़्ट साइड का पोर्शन कटिंग करेंगे। सीधा कपड़ा रखा है, सीधे कपड़े के ऊपर हमने इनर रखा है इस तरह से, और जो सेंटर की साइड है यहाँ से हम एक इंच एक्स्ट्रा कटिंग करेंगे और एज it is दूसरा कटिंग कर लेंगे साइड से। तो ये इस तरह से लेफ़्ट साइड का कटिंग होगा। दोस्तों ऊपर की साइड कपड़े की सीधी है तो उसको ध्यान रखें अल्टरनेटिव ना हो जाए, नहीं तो लेफ़्ट साइड का पोर्शन राइट साइड पे चला जाएगा, तो उसका ध्यान रखें आप। अब हम राइट साइड का पोर्शन कटिंग करेंगे। हमने जहां मार्किंग किया था उसको प्रेस की मदद से इस तरह अस्तर को फोल्ड कर ले और फोल्ड करने के बाद इस तरह से सेट करें मेन फैब्रिक पे, और ये ऊपर की साइड नीचे की साइड रॉन्ग है, ऊपर की साइड राइट है। तो इस तरह से हम बॉर्डर को सेट करते हुए यहाँ पे सिर्फ सिलाई मार्जिन की कपड़ा छोड़ते हुए फिर कटिंग करना है और इस तरह से शेप मार्क कर लेना है और बाकी का एज it is cutting कर लेना है।
तो इस तरह से हमारा राइट पोर्शन कटिंग हो जाएगा और यहाँ पे कट हम लगा लेंगे। तो ये हमारी फ्रंट साइड overlapping की इस तरह से कटिंग हो जाएगी। ये बनने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा ये, इस तरह। और ये नीचे बॉर्डर भी हमने सेट कर ली है। तो इस तरह से हमारा फ्रंट पोर्शन कटिंग हो जाएगा। दोस्तों आप दो तीन तरीके से overlapping कटिंग कर सकते हो। पहला तो हमने जो किया है उस तरह से। अगर आपके पास फैब्रिक कम है तो ये वाला पोर्शन आप पहले कटिंग कर लेंगे शेप में, इस तरह से शेप देंगे, कटिंग करेंगे। और नीचे सिर्फ थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है ताकि जब सिलाई हो तो वो उसके नीचे आ जाए। और फिर ये पोर्शन को नीचे से सेट करके एज इट इज़ ऐसे ही कटिंग कर लेना है। अगर आप इनर वाला ड्रेस बना रहे हो तो इनर पे पहले इस तरह से मार्किंग करें जैसे हमने की थी। और अगर आप सिंपल ड्रेस बना रहे हो बगैर इनर का तो उसको आप बैक साइड पे मार्किंग करके फ्रंट साइड कटिंग कर सकते हो। और अगर आप बॉडी वाला ड्रेस overlapping कटिंग कर रहे हो तो एक तरीका तो ये है, और दूसरा तरीका ये है कि ये जो पोर्शन है सेम एज इट इज़ दूसरा पोर्शन कटिंग करना है और उसको overlapping करके सिलाई कर देना है। तो इस तरह से कटिंग कर सकते हो। अब हम यहाँ पे स्लीव कटिंग करेंगे। स्लीव के लिए डबल फोल्ड फैब्रिक लिया है इस तरह से। तो आपको कुछ इस तरह से मेज़र टेप फोल्ड करनी है हल्की सी क्रॉस में, और जितना आमोल है उसको मेज़र करके इस तरह से शेप देना है। अब ये शेप देने के बाद पहले लेंथ ले लेंगे स्लीव की, आपकी जितनी लंबाई है उस पर मार्क कर लेंगे और फिर बाइसेप का मार्किंग करेंगे। फिर हम नीचे स्लीव की बॉटम का मार्किंग कर लेंगे और ये सभी मार्क को हम ड्रॉ कर लेंगे। अब ये ड्रॉ हो जाने के बाद हम ऊपर की साइड नीचे की साइड हमने फोल्ड फोल्ड के लिए फैब्रिक नहीं दिया है, सिर्फ पाइपिंग के लिए दिया है और ऊपर की साइड आधा इंच सिलाई मार्जिन के लिए रखा है। तो ये सिलाई मार्जिन रखते हुए हम इस तरह से स्लीव कटिंग कर लेंगे। और साइड का हमने जितना फ्रंट और बैक में दिया था उतना ही यहाँ पे भी एक्स्ट्रा फैब्रिक देना है स्लीव में, और फिर इस तरह से कटिंग कर लेना है।
यहाँ कट लगा लेंगे, सेंटर का कट लगाएंगे और इसको ओपन करके फ्रंट साइड का हम आर्महोल हल्का सा एक्स्ट्रा कट करेंगे। इस तरह से फ्रंट साइड के लिए एक्स्ट्रा कट कर लेंगे और यहाँ पे भी कट लगा लेंगे ताकि फ्रंट साइड हमें पता चले। अब ये बॉर्डर जो बची है अगर यूज़ करना चाहो तो वो भी कर सकते हो, अगर स्लीव में आ जाएगी तो लगा देंगे, नहीं तो हम सिर्फ पाइपिंग लगाएंगे। तो इस तरह से हम ड्रेस कटिंग कर लेंगे। stitching की वीडियो आगे आएगी दोस्तों। चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें।